जी साब तो रात के धाई बढ़ रहे हैं और इस वक्त वाइट हाउज में प्रदान मंत्री नरेंड मोदी और डॉनल्ड ट्रम्प की अगवाई में दोनों देशों की बीच डेलेगेशन लेवल की बापचीत हो रही है वो तस्वीरे हमने आपको दिखाए अभी कुछ सकिन में आपको तस्वीरे भी दिख जाएंगी वाइट हाउज में मोदी और ट्रम्प उलाकात की जो ये दस बड़ी बाते हैं वो आपके सामने फटाफट चल रही हैं आप उन पर नज़र डाल लीजिए तो ये पहली बड़ी बात वाइट हाउज में प्रदानमंची नरेन मोदी अपने डेलिगेट के साथ और वहाँ डोनल्ड ट्रम्प अपने अधिकारियों के साथ अपने मंटियों के साथ बातचीत कर रहे हैं वाइट हाउस में पहले 20 मिनिट वान ओन प्रदानमंची नरेन मोदी और डोनल्ड ट्रम्प की बात चीत हुई प्रदानमंची नरेन मोदी ने कहा कि आपने जिस तरीके से मेरा वेलकम किया है ये सिर्फ मेरा वेलकम नहीं है ये देश के एक एक नागरिक का वेलकम किया, ये बहुत बड़े सम्मान की बात है उसके बाद डॉनल्ड ट्रम्प ने भी प्रधानमंत्री नरेंडर मोधी का स्वागत करने के बाद ये कहा कि प्रधान मंत्री नरेंडर मोधी एक बहुत करमट नेता है उन्होंने शुक्रिया आदा किया और उसके बाद आप ये बातचीत आगे जा रही है डेलिगेशन वहाँ पर दोनों तरफ से आपस में बातचीत कर रहे हैं जो में मुद्दे हैं वो मैं आपको फिर बता दू एक मुद्दों को ये ये जो मुद्दे हैं ये अमेरिका की तरफ से हमें का गया है कि रक्षा सयोग आतंक्वाद इस पर हम बात चीत करेंगे एनरजी को किस तरीके से साजा किया जा सकता है इस पर बात करेंगे हुआ है ये तो तेजिए निम्सासा, अड़िका और अरब गूमीर करे, विश्म के लिए तो चुटस्टेटा है, और उसकने कि अप्काने तुटाँ नहीं काने लिएक नहीं काने लिए लुटन जादा करेगा, यद वे जिस भाल गूम आदा करेगा. तो यह सुना अपने प्रदानमंत्री नरेनर मोदी नहीं कहा कि हम सबसे बड़े लोग तंत्र आप सबसे पुराने लोग तंत्र और अगर हम दोनों मिल जाएं तो दुनिया के लिए प्रदानमंत्री नरेनर मोदी ने अपना कौस सेट कर दिया वो बिलकुल अपनी गाड़ी से बाहर निकलने के बाद से वो कौस उन्होंने सेट कर दिया था उन्होंने वो रैपो जो है जिसे कहते हैं के ब्रेकिंग दी आइस पहली मुलाकात है और यही वो मुलाकात है जिसमें आने वाले वक्त में पॉलिसीज भी बहुत हद तक इस मुलाकात पर निर्भर करेंगें